Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी लोगों को Semester Exam प्रिपरेशन से रिलेटेड कुछ ट्रिक्स और टिप्स प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी अपने Semester Exam की प्रिपरेशन बेहतर तरीके से करना चाहते हैं तो आज की वीडियो को कंप्लीट जरूर से ज़रूर देखिएगा। जो ट्रिक्स और टिप्स मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, इन ट्रिक्स और टिप्स का यूज करते हुए हमारे मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से अच्छा मार्क्स ऑब्टेन कर चुके हैं। ये मेरा पर्सनल अनुभव रहा है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, वीडियो में जल्दबाजी बिल्कुल मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि लास्ट में कुछ स्पेशल टिप्स भी आप सभी लोगों को मैं प्रोवाइड कराने वाला हूं। साथ ही साथ वीडियो के स्टार्टिंग में ही आप सभी लोगों को यह बता दूं कि अगर आपने ये सोच करके वीडियो पर क्लिक किया है कि यहां पर हमें कोई ऐसा जादू मिलने वाला है कि बिना पढ़े हम टॉप कर जाएंगे, तो डियर स्टूडेंट्स आपसे हाथ जोड़ रहे हैं कि बिना पढ़े कोई और शॉर्टकट तरीका नहीं है। मैं आप सभी लोगों को ट्रिक्स और टिप्स प्रोवाइड कराऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। आइए डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को कंप्लीट जरूर से जरूर देखिएगा। डियर स्टूडेंट्स, जब हमारे पास Semester Exam की प्रिपरेशन करनी है और समय कम बचा हुआ है तो हम कैसे तैयारी के करें। देखो डियर स्टूडेंट, जो हमारी प्रिपरेशन होती है, जो हमारी तैयारी होती है, जो हमारी पढ़ाई होती है, वो दो तरह की होती है। एक जो पहली होती है डियर स्टूडेंट्स, वो होती है एग्जाम ओरिएंटेड और दूसरी होती है नॉलेज ओरिएंटेड। मतलब एक जब हम स्टार्टिंग में किसी सेमेस्टर की पढ़ाई शुरू करते हैं तो हमारा मेन लक्ष्य होता है कि कैसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त हो, कितना डिटेल में हम उसको पढ़ें जिससे हमारा नॉलेज इंक्रीज हो, जिससे आगे चल के जॉब में हमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन डियर स्टूडेंट, जब हमारा एग्जाम करीब आ जाता है तो हमें एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करने की जरूरत होती है। एग्जाम ओरिएंटेड का मतलब होता है कि हमें केवल उन उन टॉपिक पर फोकस करना होता है जिनसे हमारे एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे हमारा इस समय का जो उद्देश्य होता है वो नॉलेज को गेन करना कम होता है, हमारा ज़्यादा उद्देश्य होता है कि हमारे मैक्सिमम मार्क्स कैसे ऑब्टेन हो पाए। I hope आप हमारी बात को समझ पा रहे होंगे। तो अभी का हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि आप Semester Exam में ज़्यादा से ज़्यादा अंक कैसे प्राप्त करें। डियर स्टूडेंट, जब हम किसी युद्ध के लिए तैयार हो रहे हो तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, युद्ध के लिए जो भी हथियार है उनको हमें इकट्ठा करना चाहिए। तो एक प्रकार से एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप युद्ध ही लड़ने जा रहे हैं, उसके लिए आपके पास सबसे पहले क्या होना चाहिए, स्टडी मटेरियल होना चाहिए। बात को सुनते चलिएगा। सबसे पहला काम डियर स्टूडेंट जो आपको करना है वो है collect study materials. Collect study materials. बिना स्टडी मटेरियल्स के कुछ खास होने वाला नहीं है। बिना एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको उसका लाभ नहीं मिलेगा। सर किस तरह के स्टडी मटेरियल की बात कर रहे हैं, जरा ध्यान से समझो। सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स, तो आपको आपका सिलेबस कंफर्म होना चाहिए। अगर आप यूपीबीटी के स्टूडेंट हैं या कहीं के भी स्टूडेंट हैं, आप Semester Exam की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले अपने सिलेबस को कंफर्म करिए कि अप्लाइड मैथ फर्स्ट के सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर की बार कौन-कौन से पढ़ते थे, कौन-कौन से नहीं पढ़ने थे, किस चैप्टर का कितना वेटेज है, किस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे जब आप देखेंगे, उसको समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली चीज, पैटर्न समझें। पैटर्न समझें। पैटर्न का क्या मतलब है डियर स्टूडेंट्स? पैटर्न का मतलब यह है कि आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो कैसा है। वन मार्क्स कितने क्वेश्चन आते हैं, टू मार्क्स कितने क्वेश्चन आते हैं, फाइव मार्क्स कितने आते हैं, कितने टाइम का पेपर होता है, ये सब चीजें आप समझें। उसके बाद फिर स्टडी मटेरियल में आपके पास डियर स्टूडेंट्स बुक्स होनी चाहिए, बिना बुक के पढ़ाई नहीं होती है, और आपके पास प्रॉपर नोट्स होनी चाहिए, उसी नोट से ही आप सभी लोग पढ़ाई करेंगे तो बेहतर होगा। तो सबसे पहले इतनी चीजें आप सभी लोग कलेक्ट कर लें। I hope आपके पास होगा, नहीं होगा तो बिना स्टडी मटेरियल के आप कुछ पढ़ नहीं पाएंगे। मैंने स्टार्टिंग में ही आप सभी लोगों से बोला कि हम आपको यहां पर कोई जादू नहीं दिखाने वाले हैं कि आप बिना पढ़े टॉप कर जाएंगे। पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन एक स्ट्रेटजी के तहत जिससे आपको बेहतर अंक मिलेगा। तो क्या सिलेबस कंफर्म हो, पैटर्न कंफर्म हो, बुक्स और नोट्स आपके पास अवेलेबल हो, उसके बाद फिर आप सभी लोग पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। अब देखो, पढ़ाई करते समय इतना जब आप सभी लोग आपके पास होगा और इसका डियर स्टूडेंट जब एनालिसिस करोगे, इसका जब एनालिसिस करोगे तो आपको आपके सिलेबस का इंपॉर्टेंट चैप्टर पता चल जाएगा और इंपॉर्टेंट टॉपिक पता चल जाएगा, ठीक है। किस टॉपिक से आपके एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे अप्लाइड मैथ फर्स्ट और अप्लाइड मैथ थर्ड का कौन-कौन सा टॉपिक, कौन-कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, उस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक रहेगा, आप सभी लोग उसको अगर देखते हैं तो आपको उससे बेनिफिट होगा। उसी तरीके से और सब्जेक्ट में भी आप सभी लोग मेहनत करके बना सकते हैं। I hope आपको बातें समझ में आ रही होंगी। तो इससे एनालिसिस करिएगा, सिलेक्टेड चैप्टर्स को सिलेक्ट करिएगा, पूरा सिलेबस पढ़ने की जरूरत नहीं है। पहली टिप्स यही है कि पूरा सिलेबस पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको केवल उन सिलेबस पर, उन टॉपिक पर फोकस करना है जिससे प्रीवियस ईयर में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर हो गई बातें। दूसरा डियर स्टूडेंट्स, आपको राइटिंग जो है आपकी राइटिंग को इंप्रूव करना है। राइटिंग को क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, इंप्रूव करना है। लिखावट को आपको इंप्रूव करना है, ध्यान से समझेंगे। लिखावट को इंप्रूव करने का मतलब यह है डियर स्टूडेंट्स कि आप सभी लोग डेली थोड़ा बहुत लिखें और स्टडी मटेरियल में जैसे आपके पास अच्छी पेन हो, पेंसिल हो, है ना, सारी चीजें हों। जब आप एग्जाम में अपनी कॉपी को लिखेंगे, जब अपनी कॉपी को आप सभी लोग लिखेंगे तो कॉपी को लिखते समय इस बात को ध्यान रखेंगे कि पेन और पेंसिल का यूज करें। जैसे डायग्राम बनाने के लिए आपके पेपर में आता है तो डायग्राम को ऐसे रफ हैंड से आप सभी लोग नॉर्मली ना बना लें, उसको बनाने के लिए पेंसिल का, पेन का, स्केल का, इन सब का यूज करें। तो स्टडी मटेरियल में ये सब चीजें भी आप सभी लोगों के पास कलेक्ट हों। समझ में आ रही बातें? तो दो मेन टिप्स हैं। पहली टिप्स है कि पूरे सिलेबस को पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिलेबस, पैटर्न, बुक, नोट्स, और एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है डियर स्टूडेंट्स वो क्या है जरा समझ लो। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है डियर स्टूडेंट्स कि आप सभी लोग के पास प्रीवियस ईयर पेपर होना चाहिए। ध्यान रखो, प्रीवियस ईयर पेपर आपके पास जरूर से जरूर होना चाहिए। प्रीवियस ईयर कम से कम फाइव ईयर्स के पेपर आप सभी लोग जरूर से जरूर सॉल्व कर लें। अगर आप प्रीवियस फाइव इयर्स के पेपर को सॉल्व कर लेते हैं डियर स्टूडेंट्स इतने में, तो आप ये मान के चलिए कि आपका जो 80% प्रॉब्लम है वो अपने आप सॉल्व हो जाएगा। तो प्रीवियस ईयर पेपर पांच साल का आप सॉल्व करें और उसको खूब अच्छे से ऐसे सॉल्व करें कि जैसे आप सभी लोग वहां पर लिखने वाले हैं। कई बार क्या होता है कि डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर जैसे जो हमारे पास इंजीनियरिंग कॉलेजेस होते हैं वहाँ पर लिखावट पर भी ध्यान देना होता है। कभी-कभी स्टूडेंट्स को क्वेश्चंस आते रहते हैं, चीज़ें उनको आती रहती हैं, लेकिन वो अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाते, जिससे उनके मार्क्स वहाँ पर कट जाते हैं। इसीलिए आपको अच्छे से लिखने की प्रैक्टिस भी कर लेनी है, ये भी आपके एग्जाम के प्रिपरेशन का एक हिस्सा है। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे यहाँ पर आप सभी लोग, जैसे मान लीजिए आपके एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, वहां पर कोई टॉपिक आपको तैयार करना है, अब बड़ा सा टॉपिक है वो आप रट नहीं पा रहे, तो उसकी जो हेडिंग्स हैं उनको तैयार करिए, उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो की पॉइंट्स हैं उनको तैयार करिए। जब की पॉइंट्स आपको तैयार होंगे तो उसके अंदर आप कुछ भी थोड़ा बहुत लिख देंगे तो आपके जो मार्क्स होंगे वो अच्छे से आप सभी लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो क्या समझे डियर स्टूडेंट्स आप सभी लोग, आपको यह समझ में आ गया कि आप क्या करें, आप सभी लोग एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करें। You have to prepare for exam not for knowledge. कैसे तैयारी करेंगे? अपने सिलेबस को, अपने पैटर्न को भली भांति समझ लें अच्छे से। उसके बाद फिर क्या करें, उन उन टॉपिक पर पहले फोकस करें जिन टॉपिक से आपके एग्जाम में ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आपके अपने इसी चैनल DD Mathematical Solution पर इस समय स्पेशल क्लास चल रही है और उस स्पेशल क्लास में मैं केवल स्पेशल टॉपिक ही पढ़ा रहा हूं जिस टॉपिक से एग्जाम में हर वर्ष क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस समय क्या है कि एक सिस्टम और भी चलता है, बुरा मत मानिएगा, लेकिन एक सिस्टम और भी चलता है कि हम लोग पूरा सिलेबस कवर करने के चक्कर में पड़ जाते हैं और ज्यादातर ऑनलाइन पे अपना टाइम ज्यादा देने लगते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि आपके बारे में आपसे अच्छा कोई नहीं सोच सकता है, इसलिए अपने पर भरोसा रखिए और जैसा मैंने एनालिसिस करने के लिए कहा है ऐसा एनालिसिस करिए तो आप सभी लोगों के लिए क्या होगा, बेहतर होगा। अब मैंने आप सभी लोगों को बताया कि लास्ट में आपको कुछ सुपर टिप्स भी बताऊंगा या आप स्पेशल टिप्स आप इसको समझ लेते हैं। इस स्पेशल टिप्स को आप सभी लोग जरूर से जरूर ध्यान रखेंगे।
स्पेशल टिप्स में पहली टिप्स ये है डियर स्टूडेंट्स कि दोस्तों से बहुत ज़्यादा गुफ्तगू करने की जरूरत नहीं है कि भैया आपका कितना तैयार है, तो आपसे बोलेगा कि सर भैया मेरा पूरा तैयार हो गया है, तो आप डिमोटिवेट हो जाएंगे, इसका पूरा तैयार है मेरा कुछ नहीं तैयार है। तो इस पर आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको अपने हिसाब से प्रिपरेशन करनी है। कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा दोस्तों के साथ डिस्कस करना चाहते तो कर सकते हो। या हो सकता है आपने अपने दोस्त से पूछा तुम्हारा कितना तैयार है, वो कहेगा मेरा कुछ नहीं तैयार है, मैं ऐसे करूंगा यार जो होगा देखा जाएगा। और आपको यार इसका तो कुछ नहीं तैयार है, मेरा तो फिफ्टी परसेंट तैयार है, तब भी आप क्या होगा ओवर कॉन्फिडेंस में आएंगे। तो एग्जाम के लिए टेंशन नहीं लेना है, एग्जाम को एक त्यौहार की तरह सेलिब्रेट करना है। अगर कोई टॉपिक में कहीं कोई समस्या आती है तो दोस्तों के साथ डिस्कस आप सभी लोग कर सकते हैं। अगली चीज डियर स्टूडेंट्स, अगली टिप्स जो है वो एग्जाम के लिए है। इसको हर एक टीचर अपने स्टूडेंट से जरूर जरूर कहते हैं कि भैया जब एग्जाम देने जाइएगा एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छोड़ करके मत आइएगा, सारे क्वेश्चन का आंसर जरूर से जरूर लिखिएगा। अब दिक्कत की बात यह है कि सर जरूर जरूर हम लिखेंगे क्या, जब हमारे पास कुछ होगा तब तो हम लिखेंगे, कुछ ना कुछ तो मटेरियल हमारे पास होना चाहिए। इसलिए कुछ ना कुछ मटेरियल आपके पास तब होगा जब आप कुछ ना कुछ पढ़े होंगे। अगली टिप्स ये है, अगली प्रो टिप्स ये है डियर स्टूडेंट्स की, अगली प्रो टिप्स ये है कि ध्यान रखिएगा किसी क्वेश्चन को जब आप करें तो ये नहीं कि हमें केवल कॉपी भरनी है, आप उसके वो वो स्टेप्स लिखें जो जो स्टेप्स आपको पता हो, तो स्टेप मार्किंग पर भी आपको मार्क्स मिल जाते हैं और कभी-कभी फेल होता हुआ स्टूडेंट भी पास हो जाता है। तो ये कुछ प्रो टिप्स थी। दोस्तों के साथ फालतू बातचीत ना करें, एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करें। साथ ही साथ आप सभी लोग अपने आप को कम से कम इतना बना लें कि किसी भी क्वेश्चन को पूरा ना सॉल्व कर पाएं तो उसके कुछ फार्मूले, उसके जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, जो उसके की पॉइंट्स हैं, वो आप सभी लोगों को तैयार हो। उन सारी चीज़ों को लेकर के अब अगर आप एग्जाम में बैठेंगे तो कम समय में आठ दस दिन में भी आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर पाएंगे। तो डियर स्टूडेंट ध्यान रहे कि नॉलेज को लेकर के नहीं भागना है, बुक लेकर के बैठ गए पूरा पढ़ना एक तरफ से शुरू कर दिए, नहीं, आप फोकस करिए, पहले उन टॉपिक पर फोकस करिए जिन टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसमें मैं आप सभी लोगों की पूरी तरीके से हेल्प कर रहा हूं। लगातार वीडियोस मत देखिए चार पाँच घंटे, ऐसा नहीं है। सेल्फ स्टडी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय निकालिए, ज़्यादा से ज़्यादा समय जब सेल्फ स्टडी के लिए निकालेंगे तो आप अपने बारे में सोच पाएंगे और अच्छे से प्रिपरेशन आप सभी लोग कर पाएंगे। I hope आप सभी लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा, आपके अंदर उत्साह भरेगा। अगर आपके माइंड में किसी प्रकार का कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आप हमारी बताई गई बातों को ध्यान में रखते हैं तो डेफिनेटली आप सभी लोगों को लाभ होगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते।